मैं समस्ताओं कि कहीं भी उत्रगन काड़ा पराधानी की दस करोड रुपए के जर्माने की बस्ताइए यह जामने चीज नहीं है एक जो इस तरह के लोग हैं जो इन कारियों में संलिप होते हैं इस वक्त उत्रगन के पूरु मुख्य मंत्री त्रिवें सिंग रावज जी हमारे संद्र सर आप लगाता गड़वाल के बाद खुमाओ दोरे पर शेक्ति जल्द ही चुनाओं कि इस तरीके से तैयारियां हैं और जो आपके दोरे हैं उसको किस तरीके से दिखाजिए जानओं कि यह आपके पार्टि पार्टी एक संगठन अधारी दल है आता चाथारा पर घ्रान करता है तो इस बार्ट कि जो उस्टा चलती रहती हैं इस प्रवास चल रहा है वो इसी निमेद चल रहा है कि जो दोज़ार चौवीश कि मौदी उना ओकिंट सकार के अधिक सब्सक्राइब है फिर इसे बहुत कि फिर असे पाज कर रहे हैंनों तर भारत के बड़े कि नित नए रिकार्ड कायम कर रहे हैं चाहे राजनेतिक दिष्टी से हूं चाहे देश के आर्थिक मुनती के दिष्टे से हूं कि सामरी के निष्टे लों हो भारत लगातार आगे बढ़ रहा है उसको लेकर हम जलता की दिष्टा पार्टी को प्रचंड वहमत के साथ देश फिर पर बाग दोर संपर इसके लिए प्यास के लिए पर प्रदेश में युवा भी सड़कों का उद्रा था और पहे हैं किस तरी कि अधिके से देखते क्योंकि सरकार भी मना कर चुके और कोट ने कहां कि जांस तरह में चल दए हैं मुझे इसा रखता है कि कोट पर तुर विश्वास करना चाहिए और कोट जो फैसला है उसको मानना चाहिए बढ़ाई जो सरकार भी मानती है और आम लोगों को उसको मानना चाहिए इसके लावर जैसे प्रेजर वाला जो एक सरकार की द्वारा थी एक रुपे में जो कनेक्शन दिया जा रहा है उसके इस वाद जो देखा जा रहा है उसके पानी की अब लगातार कामी देखी जाएगी वो किस तरी के सब देखते हैं और उसके लिए तो तयारी करने चाहिए अवेरनेस की ज़र्वत है जागरुटा की ज़र्वत है लोग पानी का कैसे बचाव कर सकते हैं वो भी लोगों को देखना चाहिए और जो सरकारी डिपार्टमेंट है जिनकी जिम्यदारी है वहाँ प्रियाब पानी को मिले जो लीक है और इसमय पर किया है प्रितिने मुझे लगता कि सारी जोगता है ठीक हो जाएंगा घस्यारी योजना को लगातार विपक्स अवाज उठा रहा है उसको लेकर के लगातार हमला करना सरकार आप किस तरीके से उसको देखते हैं तिक है घस्यारी करने योजना से बहुत प्रोड़क्त है वोकिसानों से खरीदा जाता यह जो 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 उन्य दिज्वाटे नियवाह से इस्तिमाल होती है वह अच्छा मुझे जाता है एक बद तुमें कहना चाहूंगा कि उसका अच्छा मुझे कि समयं आ जाता है तो जो उसकी डिमांड है जिस तरह से उसके लिए और प्लांट लगने चाहिए तेका प्लांट से घास पैदा नहीं होता है तो फेतों में ही पैदा होगा और जो घास पैदा करें गों किसान पैदा करें इसलिए तोनों का सामझे से चाहिए है कि अब जो डिमांड तैक्निलोजी और जो प्लांट से लगाए विसको प्रोसेस करें गार अवाज उठा रहा है लगातार सरकार के खिलाब को अभी उसने यह कहा है कि अभी जो उनकी रड़ाई है वह भी खतंग नहीं हुए है आगे भी लगातार लड़ाई जारी रहें इस तरीके से उनका प्रदर्शन देखते हैं तो उनकी जो डिमांड थी एक कानून परना चाहिए विपादर्श कानून बना चाहिए शक्त कानून बना चाहिए वह समस्तों कि कहीं भी इस तरह का कड़ा पराधाने की 10 क्रोड रुबै के जुर्माने की बस्ताती है यह सामने च सब बिख जाएगा किसके बाद हो सकता है इतना हो भी नहीं काफी सक्त कानून सरकार ने बनाया है और जाचे हुई है जहां लोग देल गये हैं मुझे लगता है कि सरकार ने जो काम और जिनकी डिमांड तो पूरा करने का कान दिया था हमको सरकार कुश्वास करना चाहिए जो लोग है वो लगातार जमानत में बाहर आजाए अब दीकिए भई इतो कोट का काम है कोट में पैरवी सरकार की तरफ से हो जी जो एड़ोकेट्शन हो पैरवी कर रहे हैं और जमानती होती है लेकिन जमानत होने का मजब यह नहीं कि बरी हो गया कि सरकार अपनी तरफ से प्रियास कर रही है इस पूरी पार दस्ता के साथ के साथ हो और आरू मुखि मत्री त्रिवेंट सिंग रावज जो कि лदातार गडवाल के बास सुमाव दोरेकर है और कही ना कहीं भारती जनता पाटी को मजबूत करने की बात कर रहे और आन वाले जो चुनाव है उसमें फिर से भी ये पता का लेहाने वारी है राभू सुझाइब आफ़ाने